Hello guys and welcome back to another video. आज की वीडियो का टॉपिक है 10 hybrid upcoming car for the Indian market. Indian market में देखा जाए तो पेट्रोल के प्राइसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और गवर्नमेंट ने कहा है कि वो डीजल गाड़ियां बंद कर देंगी। तो इंडिया में one of the best option हो जाता है या तो आप ईवी गाड़ी लें या तो आप हाइब्रिड गाड़ियां लें। ईवी गाड़ियों के रेट काफ़ी ज़्यादा है तो हाइब्रिड आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। तो इस लिस्ट में अपन बात करेंगे कुछ हाइब्रिड गाड़ियों की। लिस्ट में पहली गाड़ी हो जाएगी होंडा की तरफ से आने वाली H R V. Honda H R V already बाहर के मार्केट में लॉन्च हो चुकी है और इस गाड़ी की PRICE इंडियन मार्केट में स्टार्ट होगी तकरीबन 14 लाख रुपए से। इस गाड़ी का टॉप एंड मॉडल की बात करूं तो वो जाएगा इस गाड़ी का 17 से 18 लाख रुपए। गाड़ी के अंदर इंजन फॉर्मेट की बात करी जाए तो आपको एक 1.5 लीटर का आई वीटेक पेट्रोल इंजन देखने मिलेगा जो कि स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आएगा। ये गाड़ी तकरीबन 129 bhp साथ ही साथ 253 Nm का टॉर्क बना के देगी। इस गाड़ी का लॉन्च इंडियन मार्केट में होगा 2024 के जनवरी के महीने में। गाड़ी के फीचर्स की बात करूं तो गाड़ी में शानदार फीचर्स जैसे कि एडास, फ्रंट कोलिजन वार्निंग, चारों टायरों में डिस्क ब्रेक, छह airbag on a standard model और इंटीरियर में भी अच्छी खासी लग्जरी बिट्स देखने मिल जाएंगी। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी की बात करी जाए तो नेक्स्ट गाड़ी होने वाली है मारुति सुजुकी की तरफ से आने वाली इंडिया की मोस्ट एफिशिएंट गाड़ी जो कि है Maruti Suzuki Swift hybrid variant. अब ये गाड़ी इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी दिसंबर 2023 तक। गाड़ी के अंदर आपको एक 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन देखने मिल रहा है जो कि स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आएगा। इस गाड़ी की पावर प्रोफाइल नहीं बताई गई है बट इतना बताया गया है कि ये गाड़ी जब एवरेज देगी तब तकरीबन आपको 35 से 40 के एम पी एल का एवरेज दे देगी। गाड़ी के इंटीरियर में आपको एक बढ़िया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिल जाएगा जिसमें रहेगा आपका एक एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो और जीपीएस नेविगेशन सिस्टम मारुति सुजुकी की तरफ से। वहीं इस गाड़ी के और फीचर्स की बात करूं तो इस गाड़ी में अब आपको एडास जैसे फीचर्स तो देखने नहीं मिलेंगे बट 360 डिग्री कैमरा देखने मिल जाएगा। गाड़ी में छः एयर बैग्स की बात करूं तो ये गाड़ी में आपको छः air bags on a top end model देखने मिलेंगे बट लोअर मॉडल्स में अभी भी आपको हाइब्रिड भी देखने नहीं मिलेगा और साथ ही साथ आपको इस गाड़ी में ना ही छः एयरबैग देखने मिलेंगे। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी निसान की तरफ से आने वाली निसान कैशकाई। निसान कैशकाई एक फुल साइज एसयूवी होने वाली है जो कि इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी जैन 2024 में। इस गाड़ी की प्रोफाइल की बात करूं तो एक 1.5 लीटर का ई पावर्ड पेट्रोल इंजन देखने मिलेगा जो कि 138 bhp और 250 Nm का टॉर्क बनाएगा। इसकी पेयरिंग आपकी एक 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स और एक न्यू सीवीटी गियर बॉक्स के साथ रहेगी। वहीं इस गाड़ी के इंटीरियर की बात करूं तो आपको एक 12.3 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिलने वाला है जिसमें रहेगा आपका एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो। गाड़ी में वेंटिलेटेड सीट्स देखने मिल जाएगी। ये गाड़ी एक फुल साइज एसयूवी मार्केट में आएगी तो गाड़ी साइज में काफ़ी ज़्यादा शानदार रहने वाली है और साथ ही साथ इस गाड़ी का जो पर्सनल स्पीकिंग मुझे काफ़ी पसंद आया है वो है इस गाड़ी का लुक।
गाड़ी के फ्रंट में आपको एग्रेसिव डीआरएल हेडलैम्प्स देखने मिल रही है। वहीं आपको इस गाड़ी में 18 इंच के डायमंड कटेड अलॉय व्हील्स देखने मिल जाएंगे, एक पैनारोमिक सनरूफ का ऑप्शन देखने मिल जाएगा और बैक साइड पे एक स्ट्रिप एलईडी लाइटिंग देखने मिलेगी। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी महिंद्रा की तरफ से आने वाली एक वो गाड़ी जो कि पहले इंडियन मार्केट में लॉन्च होकर शानदार परफॉर्म कर रही है। That's right guys, I am talking about the Mahindra XUV five double O hybrid variant. अब ये गाड़ी कई बार इंडियन रोड पर स्पॉट करी है और रीज़न because ये स्पॉट करी है क्योंकि पहले इस गाड़ी का एवी वेरिएंट आने वाला था, बट उसको चेंज करके आप हाइब्रिड वेरिएंट में कन्वर्ट कर दिया है। गाड़ी की प्राइसिंग की बात करूं तो ये गाड़ी स्टार्ट होगी तकरीबन 12 लाख रुपए से। इस गाड़ी के टॉप एंड मॉडल की बात करूं तो ये जाएगा तकरीबन आपके 17 से 18 लाख रुपए तक। गाड़ी में आपको एक 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन देखने मिलेगा जो कि 130 bhp की पावर और साथ ही साथ 145 एनएम का टॉर्क बनाएगा। इसकी पेयरिंग आपके एक 6 स्पीड मैनुअल और एक 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ रहेगी। वही इस गाड़ी के लॉन्च की बात करूं तो इस गाड़ी का लॉन्च होगा इंडियन मार्केट में 2024 अप्रैल के महीने में। मीन्स ये गाड़ी मिड 2024 में आपको देखने मिलेगी। गाड़ी के लुक वाइज में आपको उतना चेंजेस देखने नहीं मिलेगा, बट इंटीरियर में आपको मेजर चीज़ें देखने मिलेंगी जो कि बहुत ज़्यादा सिमिलर रहेंगी आपकी X U V seven double O से। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी होने वाली है टोयोटा की तरफ से आने वाली एक न्यू क्रॉसओवर एसयूवी जिसका नाम है Toyota Corolla Cross. Toyota Corolla Cross already बाहर के मार्केट में लॉन्च हो चुकी है और काफ़ी ज़्यादा शानदार परफॉर्म कर रही है। इस गाड़ी में आपको फ्रंट एग्रेसिव लुक देखने मिलता है, डीआरएल हेडलैम्प्स देखने मिलते हैं, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स में इसकी अलग-अलग वेरिएंट्स देखने मिल जाते हैं। वहीं इस गाड़ी की बैक साइड की बात करूं तो बैक साइड में आपको मैट्रिक्स स्टाइल टेल लैम्प्स देखने मिलती हैं। इस गाड़ी के लॉन्च की बात करूं इंडियन मार्केट में तो ये गाड़ी आपको जैन 2024 में देखने मिल जाएगी। इस गाड़ी में आपको एक ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन भी देखने मिलेगा। वहीं इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात करूं तो गाड़ी की स्टार्टिंग प्राइस रहने वाली है तकरीबन 12 लाख रुपए और इस गाड़ी का टॉप एंड मॉडल जाएगा 16 लाख रुपए तक। गाड़ी के अंदर आपको एक 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन देखने मिल रहा है जो कि 114 bhp की पावर साथ ही साथ 140 एनएम का टॉर्क बना के देगा। इसकी पेयरिंग आपकी एक new 6 speed manual gear box और एक सीवीटी गियर बॉक्स के साथ रहने वाली है। और गाड़ी के फीचर्स की बात करूं तो ये गाड़ी आएगी टोयोटा के TNGA platform पे, जो कि एक एग्रेसिव बिल्ड का प्लेटफॉर्म माना जाता है और एडास जैसे शानदार फीचर्स भी आपको इस गाड़ी में देखने मिल जाएंगे। लिस्ट में अपन नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो नेक्स्ट चीज़ आने वाली है एक ऐसी कंपनी की तरफ से जो कि मुझे लगा था इंडिया में कभी अपनी गाड़ी लॉन्च दोबारा करेगी ही नहीं, वो है निसान। निसान एक्सट्रेल। निसान एक्सट्रेल पहले भी इंडियन मार्केट में आई थी, बट ऑल ओवर इंडिया में ये सिर्फ 1200 सोल्ड हुई थी, जो कि एक गाड़ी के प्रोफाइल से बहुत ही कम माना जाता है। रीज़न because X-Trail की प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा थी और उसमें फीचर्स उतने अच्छे देखने मिलते नहीं।
गाड़ी की इस प्राइसिंग की बात करूँ तो अभी भी ज़्यादा है। ये गाड़ी 35 लाख से स्टार्ट होगी, top end model 40 lakh rupees तक जाने वाला है, बट अब फीचर्स इस गाड़ी में बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए हैं। गाड़ी में आपको एक 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन देखने मिलता है जो कि 204 bhp साथ ही साथ 300 Nm का टॉर्क बना के देता है। इस गाड़ी में आपको अच्छे खासे फीचर्स देखने मिल जाते हैं, लग्जरी इंटीरियर देखने मिल जाता है और सारी गाड़ियां मैंने अब तक जिनकी बात करी है उनकी एवरेज प्रोफाइल तकरीबन 24 से 26 के एम पी एल की ही रखी गई है। इस गाड़ी की भी सिमिलर ही रहेगी। गाड़ी में आपको प्रीमियम लेदर इंटीरियर देखने मिल जाता है, एक 14 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिल जाता है जिसमें आपका Apple CarPlay, Android Auto four into four का ऑप्शन देखने मिल जाता है, मल्टीपल ड्राइविंग टेरेन ऑप्शन देखने मिलता है और इस गाड़ी का लॉन्च इंडियन मार्केट में दिसंबर 2023 तक हो जाएगा। अब जिसमें नेक्स्ट गाड़ी होने वाली है किया की तरफ से। किया ने अपनी एक बहुत ही शानदार गाड़ी अभी इंडियन मार्केट में लॉन्च करी है जो कि किया सेल्टॉस फेस, और अब वो लेके आने वाले हैं एक ऐसी गाड़ी जो कि एक क्रॉसओवर एसयूवी सेगमेंट में आएगी और शानदार एवरेज और एक शानदार इंजन के साथ आएगी। किया स्पोर्टेज। किया स्पोर्टेज एक क्रॉसओवर एसयूवी गाड़ी है जो कि ऑलरेडी बाहर के मार्केट में लॉन्च हो चुकी है। इस गाड़ी की प्राइसिंग इंडियन मार्केट में बात करूं तो वो स्टार्ट होगी तकरीबन 20 लाख रुपीस से और टॉप एंड मॉडल जाएगा 30 लाख रुपीस तक। इस गाड़ी में आपको 19 इंच के व्हील्स देखने मिलते हैं, एक 2 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन देखने मिलता है जो कि 164 bhp साथ ही साथ 190 Nm का टॉर्क बना के दे रहा है। इस गाड़ी के इंटीरियर में अभी भी classic Kia dual screen setup चल रहा है, वेंटिलेटेड सीट्स चल रही हैं, डायनेमिक कलर ऑप्शन देखने मिल रहा है और ऑल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन देखने मिल जा रहा है। सो, गाड़ियों में इतने सारे ऑप्शन होने के कारण ये गाड़ी मेरे ख्याल से इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा शानदार परफॉर्म करेगी और हो सकता है ये गाड़ी टाटा सफारी से भी ज़्यादा बेहतर हो और लोग इसको प्रेफर करें। लिस्ट में जितनी भी गाड़ियों की मैंने बात करी है उन गाड़ियों में सबसे बेस्ट गाड़ी रहेगी मेरे ख्याल से मारुति सुजुकी स्विफ्ट, क्योंकि उस गाड़ी की प्राइसिंग बहुत कम है और उस गाड़ी का एवरेज बहुत ही अच्छा रहेगा।